हेलो बच्चों, आज के इस यूट्यूब वीडियो क्लास में हम आपको क्लास सेवन्थ का ये गणित बुक का फर्स्ट Chapter का जो है प्रश्नावली 1.2, इस Chapter का टोटल इसमें चौदह सवाल है, लेकिन हम इस वीडियो में हम आपको एक से लेकर पाँच तक सवाल सॉल्व करेंगे और इसका सेकेंड पार्ट जो आएगा उसमें पाँच से छः से लेकर के सवाल चौदह तक रहेगा। और इससे पहले भी जो Chapter है उसका वीडियो बन चुका है, आप देख सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो चलिए सवाल को सॉल्व करना शुरू करते हैं। अगर आप सही में मैथ सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए अगर नए हैं तो। जैसे कि देखिए प्रश्नावली 1.2 का जो हमारा फर्स्ट सवाल है, गुना कीजिए। तो गुना कीजिए, यहाँ पर देखिए इस प्रकार से सवाल दिया है, इन सबको गुना करना है। तो चलिए हम सवाल नोट कर लेते हैं और उसके बाद गुना करते हैं। आप ध्यान से समझिए, हमने यहाँ पर दो सवाल लिख लिया, 225 गुना माइनस चार। अब इसको इसमें गुना करना है, बिल्कुल आसान है। आप जैसे गुना सीखे होंगे एक अंक का, इसको इसके सामने रख के गुना कर सकते हैं या डायरेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम डायरेक्ट करते हैं, आप भी सीखिए और इंटेलिजेंट बनिए। देखिए माइनस है यहाँ पर और ये जो संख्या है चार, इस चार के पहले माइनस है, तो यहाँ देखिए 225 है और इसके पहले कोई चिन्ह नहीं है। जब कोई चिन्ह नहीं रहता है तब प्लस का चिन्ह रहता है, इस बात का आप ध्यान रखिए। अब माइनस को प्लस से गुना करेंगे तो माइनस होगा। ये बेसिक हम आपको फर्स्ट Chapter में ही बता दिए थे कि जब प्लस को माइनस से गुना करते हैं तो माइनस होता है। अब देखिए पाँच को चार से गुना करेंगे तो पाँच को चार से गुना करेंगे तो हो जाएगा बीस। अब बीस हो जाएगा तो बीस का हम जीरो लिख लेंगे, जीरो, और हासिल बच गया हमारा दो, दो बच गया। अब देखिए दो को चार से गुना करेंगे तो दो चौक आठ और दो बच गया था तो आठ दो दस, दस का जीरो और हासिल बच गया एक। फिर दो को चार से करेंगे, दो चौक आठ और एक बच गया था आठ एक नौ, तो दो सौ पच्चीस को जब चार से गुना करेंगे तो माइनस नौ सौ हमारा आ जाएगा, यहाँ पर माइनस चार है, तो यही हमारा आंसर हो गया। सेकेंड सवाल देखिए माइनस चार सौ पाँच और गुने में माइनस पाँच है, दोनों में माइनस है तो माइनस को माइनस से गुना करेंगे तो प्लस हो जाएगा, आपको बताया गया है ये रूल। अब देखिए पाँच को पाँच से गुना करेंगे तो पाँच गुना पाँच पच्चीस हो जाएगा और पच्चीस का पाँच हाथ बाकी बच जाएगा दो हासिल। अब जीरो को पाँच से गुना करेंगे तो जीरो ही होगा और यहाँ दो शेष बचा था तो जीरो में दो जोड़ देंगे तो दो आ जाएगा। चार को पाँच से करेंगे तो बीस आ जाता है। तो चार सौ पाँच को अगर माइनस पाँच से गुना करेंगे माइनस चार सौ पाँच को तो प्लस बीस सौ पच्चीस आएगा। इसी प्रकार से हमारा सी नंबर का जो तीसरा सवाल है वो है माइनस अस्सी, माइनस अस्सी और गुने है माइनस पचास। अब इस सवाल को गुना करते हैं, ध्यान से देखिए, दो अंक का है, बिल्कुल आसान है। चलिए तो यहाँ पर पचास जो है ये माइनस में है, पहले माइनस को माइनस से करेंगे तो माइनस गुना माइनस प्लस, ध्यान से समझिए, दोनों जगह जीरो है तो जीरो वाला जो गुना होता है बिल्कुल आसान होता है। दोनों जगह जीरो है तो अपना मन से दो बार जीरो लिख देंगे, तीन जीरो रहता तो तीन लिख देते, एक दो, दो जीरो है दो लिख दिए। अब आठ को पाँच से गुना कीजिए तो आठ पंचे होता है चालीस, चालीस चार पर जीरो चालीस। देखिए यहाँ पर हमारा जो चार हज़ार आ गया, यही आंसर है। अस्सी को पचास से गुना करेंगे तो चार हज़ार ही आएगा। बिल्कुल देखिए कितना आसान था। अब सवाल नंबर डी जो हमारा है वो है माइनस ग्यारह और इसमें है गुने पंद्रह। अब देखिए इसको गुना करते हैं तो माइनस है यहाँ पर और पंद्रह के पहले कुछ नहीं तो प्लस। जब किसी संख्या के पहले कोई चिन्ह नहीं रहता है तो प्लस कराता है, तो प्लस को माइनस से गुना करेंगे माइनस हो जाएगा। अब ग्यारह को पंद्रह से करते हैं तो ग्यारह को पंद्रह से करेंगे तो ग्यारह को पाँच से पहले करेंगे, या डायरेक्ट आप पंद्रह को ग्यारह से कर सकते हैं। दो अंक का यहाँ पर गुना है, आप जैसे भी कर सकते हैं। चलिए अब हम गुना करते हैं इसको, तो पंद्रह को करते हैं पंद्रह गुना एक, तो पंद्रह गुना एक करेंगे पंद्रह होगा और पंद्रह का पाँच, अब बाकी एक। अब पंद्रह को एक से करेंगे फिर पंद्रह ही होगा और बाकी एक था तो पंद्रह एक सोलह। यहाँ पर हमारा आ जाता है एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ, यही हमारा आंसर हो गया। अब देखिए सवाल नंबर ई, सवाल नंबर ई जो हमारा है वो है माइनस थ्री, उसके बाद इंटू थर्टी फाइव, फिर है इंटू माइनस टेन। अब यहाँ पर तीन अंक का गुना हो गया। देखिए आप गुना कैसे भी कर सकते हैं, आपको हम बताए हैं, आप सीखिए। जैसे देखिए अब यहाँ पर गुना करना है तो एक लाइन में गुना हम देखिए आपको सिखाते हैं बिल्कुल आसानी से। पहले क्या करेंगे, इस तीन को इस पैंतीस से गुना कर लेंगे। पैंतीस के आगे कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस का होगा, और माइनस को जब प्लस से गुना करेंगे तो माइनस। अब पैंतीस को तीन से करते हैं तो तीन गुना पाँच पंद्रह, बाकी एक, और उसके बाद तीन गुना तीन नौ, और बाकी एक तो क्या होगा नौ एक दस। अब गुना है माइनस दस। अभी तुरंत आपको इस सवाल में बताए थे जितना जीरो होगा उतना लिख लेंगे। देखिए एक ही जीरो है, आगे रहना चाहिए, बीच वाला का माइन नहीं रहता है, तो एक जीरो है एक जीरो लिख दिए। अब एक सौ पाँच है तो एक सौ पाँच को ये एक बचा, अब एक से गुना कर देंगे तो एक सौ पाँच ही होगा तो एक सौ पाँच लिख दिए। माइनस गुना माइनस प्लस। अब देखिए इन सबको गुना करेंगे तो दस सौ पचास आएगा प्लस में, यही हमारा आंसर हो गया। एफ में देखिए हमारा जो सवाल है वो है माइनस पच्चीस और इसमें गुना किया गया है जीरो से, तो डायरेक्ट हम इसको जीरो लिख सकते हैं क्योंकि किसी भी संख्या में अगर जीरो से गुना करेंगे तो जीरो ही आएगा। चलिए अब सवाल नंबर जी लिख लेते हैं। तो जी जो हमारा सवाल है वो है माइनस चार, माइनस चार गुने, फिर है माइनस चार, उसके बाद फिर गुना का चिन्ह है और फिर है माइनस चार, फिर है माइनस चार। देख लीजिए यहाँ पर एक दो तीन चार बार जो है चार दिया गया है माइनस में और इनको गुना करना है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल आसानी से देखिए करते हैं। दो दो को कर लेते हैं, चार गुना चार कर लेंगे सोलह, माइनस गुना माइनस कर लेंगे प्लस, तो ये दोनों को कर लिए, अब गुना का चिन्ह, ये दोनों को करेंगे तो चार गुना चार सोलह, माइनस को माइनस से कर लेंगे प्लस। अब यहाँ पर देखिए सोलह गुना सोलह आ गया, कर लेते हैं तो सोलह को छः से गुना करेंगे, सोलह छः कितना होता है, तो सोलह पचासी, सोलह छः छियानवे होता है, नाइन और सिक्स छियानवे। तो यहाँ देखिए छियानवे का छः लिख देंगे, बाकी बच गया नौ, सोलह कम सोलह, सोलह नौ होता है पच्चीस, दो सौ छप्पन, सोलह को सोलह से गुना करेंगे दो सौ छप्पन आ जाएगा। ये हमारा था सवाल नंबर जी। अब देखिए सवाल नंबर एच, इससे आसान है थोड़ा सा, क्योंकि इसमें थ्री टाइम्स माइनस टू दिया गया है, माइनस टू गुना माइनस टू गुना माइनस टू, तीन बार माइनस दो दिया गया है। अब देखिए इसमें तीनों को एक साथ गुना कर लेते हैं, माइनस गुना माइनस करेंगे प्लस हो जाएगा, प्लस और दो को दो से करेंगे दो दूना चार गुना माइनस दो। अब यहाँ देखिए ये दो को लिख दिए, माइनस को प्लस से गुना करेंगे तो माइनस होगा, चार को दो से करेंगे तो आठ, माइनस आठ। तो हमने एच तक सवाल सॉल्व किया, कितना आसान है, गुना है इसमें सिर्फ। अब चलिए जे तक सवाल है, आगे के सवाल को सॉल्व करते हैं। जे का सवाल देखिए, माइनस बीस गुना माइनस पंद्रह गुना माइनस पच्चीस गुना माइनस पाँच है। अब ये देखने में गुना बहुत बड़ा लग रहा है, लेकिन बिल्कुल आसान है, इसी प्रकार से करेंगे। देखिए समझिए आप, पहले क्या करते हैं, माइनस बीस को माइनस पंद्रह से करेंगे, फिर माइनस पच्चीस को पाँच से, फिर जो संख्या प्राप्त होगा उसको आपस में गुना कर देंगे। तो चलिए माइनस को माइनस से गुना करेंगे प्लस, अब बीस को पंद्रह से करते हैं तो बीस पंचे, इस बीस को पहले पाँच से तो बीस पंचे एक सौ। अब देखिए एक सौ तो इसमें दो जीरो आता है तो एक सौ का एक जीरो लिखेंगे तो एक जीरो लिखेंगे तो बाकी बच जाएगा दस, बाकी दस बच गया, बीस गुना एक तो बीस होगा और बीस यहाँ दस बचा था तो बीस दस तीस। बीस को पंद्रह से गुना किए तीन सौ आया, फिर गुना पच्चीस को पाँच से करेंगे, बिल्कुल आसान, पाँच यहाँ देखिए माइनस को माइनस से करेंगे प्लस, पाँच को पाँच से करेंगे पच्चीस, बाकी दो, और दो को पाँच से करेंगे दस और दस दो बारह, एक सौ पच्चीस आया। अब प्लस में एक सौ पच्चीस, अब प्लस में तीन सौ है, इसको गुना करते हैं, बिल्कुल आसान है। अभी आपको बताए थे लास्ट में जो जीरो होता है उसको लिख देते हैं, दो जीरो है इधर एक भी नहीं है तो दोनों जीरो को लिख देंगे। अब सिर्फ तीन बचा, अब इस तीन को क्या करेंगे, एक सौ पच्चीस से गुना करेंगे तो कर दीजिए पाँच तिया पंद्रह, पाँच बाकी एक, और दो तिया छः और छः एक सात, उसके बाद तीन इकाई तीन, तो ये और प्लस को प्लस से गुना करेंगे प्लस ही होगा, तो ये हमारा सैंतीस हज़ार पाँच सौ आंसर आ गया। पहले क्या किए, बीस को पंद्रह से, पच्चीस को पाँच से, फिर जो प्राप्त हुआ दोनों को एक साथ गुना कर दिए, इतना आ गया। बिल्कुल दो लाइन में, कोई सवाल ऐसा है जो तीन लाइन में बना है, सभी दो लाइन में। आई सवाल हो गया। और लास्ट है एक नंबर का जे सवाल, माइनस पचास गुने पाँच, उसके बाद है गुने बीस, ये भी माइनस में है। इससे आपका माइंड बहुत ज़्यादा तेज होगा। इस सवाल को खुद से सॉल्व कीजिए। देखिए माइनस पचास को पाँच से गुना करेंगे, पाँच के पहले कोई चिन्ह नहीं तो प्लस का है, और प्लस को माइनस से गुना करेंगे माइनस पाँच गुना पाँच पच्चीस, और ये जीरो रख देंगे, जीरो ऐसे भी रख देते हैं। अब देखिए माइनस बीस, अब क्या करना है, लास्ट में जो जीरो है उसको लिख देंगे, जीरो लिख दिए दोनों का, यहाँ दो बच गया और यहाँ पच्चीस बच गया, तो पच्चीस को दो से गुना करेंगे तो पच्चीस दूना पचास होता है, तो पचास लिख देंगे, पाँच पर जीरो पचास। अब देखिए माइनस को माइनस से गुना करेंगे प्लस, तो ये इसका आंसर पाँच सौ आ गया। इस प्रकार से हम एक का जे तक जो सवाल था टोटल दस सवाल था सॉल्व किया। अब दो नंबर का सवाल हम समझते हैं। देखिए एक का जे तक जो सवाल था सभी हमने सॉल्व किया है। अगर आपको समझ आया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। दूसरा सवाल है निम्नलिखित में सत्य और असत्य को चुनिए। मतलब क्या इसमें क्या है, इधर गुना कर दिया इधर भी है, अब दोनों में जो दिया गया है ये सत्य है या असत्य है, गलत है या सही है, जांच करना। अगर गलत है तो असत्य और सही है तो सत्य लिखना है। चलिए बिल्कुल आसानी से करेंगे। इसमें टोटल छः सवाल है और छः सवाल को सॉल्व करते हैं। तो चलिए सवाल लिख लेते हैं। अब देखिए हमारा फर्स्ट सवाल जो है अठारह गुना माइनस दो बराबर माइनस दो गुना अठारह दिया गया है। इसको इससे गुना कर देंगे और इसको इससे गुना कर देंगे, दोनों तरफ बराबर संख्या जब प्राप्त होगा तो सत्य होगा और नहीं प्राप्त होगा तो असत्य होगा। जैसे देखिए यहाँ माइनस है और अठारह के पहले कुछ नहीं है तो प्लस दे देंगे, प्लस को माइनस से गुना करेंगे तो हमारा होगा माइनस, अठारह को दो से गुना करेंगे अठारह दूना छत्तीस, माइनस छत्तीस आया। यहाँ माइनस दो, अठारह के पहले कुछ नहीं तो प्लस का चिन्ह, माइनस को प्लस से गुना करेंगे माइनस और दो गुना अठारह छत्तीस, दोनों तरफ माइनस छत्तीस प्राप्त हुआ। अर्थात ये जो सवाल जो है ये सत्य है। इस प्रकार से इसको हम लिख सकते हैं। चलिए आपका दूसरा सवाल हम ले लेते हैं। दूसरा सवाल है माइनस अड़तीस गुने एक बराबर दिया है अड़तीस। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, माइनस अड़तीस को एक से गुना करेंगे तो माइनस अड़तीस प्राप्त होगा। अब बराबर में दिया है अड़तीस, कभी बराबर होगा, ये माइनस में है ये प्लस में है, बराबर हो ही नहीं सकता है, इसीलिए ये हो जाएगा असत्य, मतलब गलत है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। दो का हो गया। चलिए तीन नंबर सवाल हम करते हैं। तीन नंबर जो हमारा सवाल दिया गया है वो है माइनस बीस, उसके बाद गुना माइनस पाँच गुना माइनस पाँच और बराबर माइनस पाँच और गुना माइनस बीस। अब देखिए ये सत्य है या असत्य है, इसको भी जांच कर लेते हैं। तो जांच करने के लिए हमको गुना करना पड़ेगा, तो बराबर माइनस गुना माइनस प्लस और बीस गुना पाँच, बीस पंचे एक सौ बराबर माइनस गुना माइनस प्लस और पाँच गुना बीस, तो यही बीस पंचे एक सौ, दोनों तरफ एक सौ एक सौ आ गया, मतलब बराबर है, अर्थात यह सत्य होगा। तीन का हुआ। अब देखिए चार का, चार नंबर सवाल जो हमारा है तैतालीस गुने जीरो अब बराबर तैतालीस दिया है। देखने से लग रहा है तैतालीस को जीरो से गुना करेंगे तो जीरो आएगा और यहाँ बराबर में तैतालीस दिया है, तो डायरेक्ट यहाँ पर लिख सकते हैं असत्य। आप समझते जाइए, वहाँ पर सवाल आपको बनाना नहीं है, सत्य और सत्य लिखना है, हम आपको समझाने के लिए सॉल्व कर रहे हैं। तो आप पांचवा सवाल हम लिख लेते हैं। पांचवा सवाल जो हमारा है एक गुना माइनस चार सौ पच्चीस बराबर दिया है माइनस चार सौ पच्चीस। अब देखिए माइनस है और एक के पहले कोई चिन्ह नहीं तो माइनस का चिन्ह प्लस का चिन्ह आता है, प्लस गुना माइनस माइनस और एक गुना चार सौ पच्चीस, किसी भी संख्या को एक से गुना करते हैं तो वही संख्या आती है, बराबर माइनस चार सौ पच्चीस है तो लिख दें। देखिए दोनों बराबर है अर्थात सत्य होगा, यही हमारा आंसर। चलिए छः नंबर सवाल सॉल्व करते हैं। छः नंबर सवाल हमारा है माइनस एक गुना पच्चीस बराबर माइनस पच्चीस। अब देखिए माइनस यहाँ पर है और पच्चीस के आगे कुछ नहीं तो प्लस का चिन्ह, ये इसलिए देते हैं ताकि हम आसानी से समझ सकें। तो माइनस को प्लस से गुना करेंगे माइनस, और एक को पच्चीस से गुना करेंगे तो आपको पता है पच्चीस ही होगा और इधर माइनस पच्चीस। देखिए दोनों बगल बराबर है तो यह हो जाएगा सत्य। इधर सात का लिख रहे थे, जगह नहीं था इसीलिए काट दिए इसको। अब चलिए सात का सवाल इधर लिख लेते हैं। सात नंबर हमारा सवाल जो है थोड़ा सा बड़ा है, माइनस दो उसके बाद गुना माइनस बारह, फिर है ब्रैकेट बंद, फिर गुना माइनस चौबीस बराबर, फिर माइनस दो गुना ब्रैकेट है बड़ी ब्रैकेट, उसके बाद माइनस बारह गुना माइनस चौबीस। इस प्रकार से सवाल इतना बड़ा है। अब देखिए इसको भी सॉल्व करते हैं, बिल्कुल आसानी से बनेगा। माइनस दो तो माइनस को माइनस से गुना करेंगे प्लस, उसके बाद दो को बारह से गुना करेंगे तो बारह दूना चौबीस, ये ब्रैकेट खत्म क्योंकि इसका काम कर लिए। अब गुना में है माइनस चौबीस, लिख लिए बराबर, यहाँ माइनस दो है तो इसको लिख लेंगे माइनस दो गुना, देखिए माइनस को माइनस से गुना करेंगे प्लस, अब बारह को चौबीस से गुना करना है तो कर देते हैं, बारह को चार से करेंगे तो बारह चौक अड़तालीस बाकी चार, और बारह को दो से करेंगे बारह दूना चौबीस, इधर क्या बचा था चार बचा था क्योंकि बारह चौक अड़तालीस होता है तो आठ लिख दिए तो चार ना बचा, तो बारह दूना चौबीस और चौबीस चार अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी प्राप्त हुआ हमें, और ये प्लस में है, और इधर यहाँ देखिए माइनस में चौबीस प्राप्त हुआ। अब इसको गुना कर लेते हैं, प्लस गुना माइनस माइनस, चौबीस को चौबीस से गुना करते हैं तो चौबीस को चार से करेंगे पहले, तो चौबीस चौक छियानवे होता है, छियानवे का छः बाकी नौ, उसके बाद चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस नौ संतावन, तो पाँच सौ छिहत्तर आया इधर। अब इधर देखिए माइनस दो को दो सौ अट्ठासी से करते हैं, माइनस को प्लस से करेंगे माइनस, दो को आठ से करेंगे दो आठ सोलह का छः बाकी एक, दो आठ सोलह एक सत्रह, फिर बाकी एक, दो दूना चार एक पाँच, माइनस पाँच सौ छिहत्तर दोनों तरफ प्राप्त हुआ, अर्थात यह होगा सत्य।
अब यहाँ पर देखिए सात नंबर सवाल हुआ और इस Chapter का लास्ट सवाल है सवाल नंबर आठ। तो चलिए इस सवाल को भी हम कर लेते हैं। सवाल नंबर आठ हमारा है माइनस पाँच गुने दो प्लस तीन बराबर माइनस पाँच गुने दो प्लस माइनस पाँच गुने तीन। अब इसको चलिए सॉल्व करते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए माइनस पाँच है तो इसको लिख लेंगे माइनस पाँच, दो प्लस तीन है गुना में तो गुना दो प्लस तीन पाँच होता है बराबर माइनस पाँच है तो माइनस पाँच को लिख लिए और गुना दो है, चलिए गुना ही कर देते हैं, इसको लिखते नहीं है, गुना ही कर देते हैं। तो माइनस पाँच को दो से गुना करेंगे तो माइनस दस, उसके बाद प्लस माइनस पाँच को तीन से गुना करेंगे तो माइनस पाँच गुना तीन माइनस पंद्रह, यहाँ पर माइनस पंद्रह हो गया। चलिए माइनस पाँच को पाँच से करेंगे, यहाँ इसके आगे कुछ नहीं तो प्लस, माइनस को प्लस से गुना करेंगे तो माइनस ही होगा और पाँच को पाँच से पच्चीस बराबर। अब देखिए माइनस दस है तो माइनस दस लिख लिए, अब प्लस को माइनस से गुना करेंगे माइनस पंद्रह। ध्यान से गुना करना है, गुना भाग में अगर गड़बड़ किए तो आपका सवाल पूरा गलत हो जाएगा। माइनस पच्चीस उसके बाद बराबर माइनस दस है और माइनस पंद्रह है तो दोनों माइनस में है, जुड़ जाएगा माइनस पच्चीस, दोनों तरफ आया, अर्थात यह भी होगा सत्य, यही हमारा आंसर। अब चलिए हम तीसरा सवाल पर चलते हैं। तो तीसरा जो सवाल है आप ध्यान से पढ़िए, दिया गया है निम्नलिखित के सामने उसके उचित गुणों गुण को लिखिए। जैसे देखिए यहाँ पर आप समझिए माइनस पच्चीस गुना आठ प्लस दो और बराबर कर दिया माइनस पच्चीस गुना आठ प्लस माइनस पच्चीस गुना दो, तो ये कौन सा गुणधर्म होगा? तो आप खुद से समझिए, आपको हम समझा रहे हैं बेसिक, वैसे हमने एक Chapter में बताया है, आप देख सकते हैं। तो माइनस पच्चीस यहाँ पर है और यहाँ देखिए आठ है, यहाँ दो है, कितना तीन अंक था, यहाँ गुना इसको पहले इससे किया माइनस पच्चीस गुना आठ, फिर माइनस पच्चीस को दो से किया माइनस पच्चीस गुना दो, तो यहाँ देखिए छोटा था यहाँ बड़ा कर दिया, तो इसको बोलेंगे गुना का वितरण नियम, गुना का वितरण।